नमस्कार आप देख रहे हैं CNE TV और आज की परमुक खबर गरम पानी से नेनिताल जन्पद अंतरगत आज हुई भारी बारिश्व बरफारी ने दुश्वारियां बढ़ा दियें जन्पद के विविन परवती शेत्रों में जहां शीत लहर का प्रकोव शुरू हो गया है वहीं ओखल खांडा से धाना चूली तक सडक मार्ग में बरफ जमने से वहान फिसल रहे हैं और संभावित दुरगटना की अश्रंका बनी हुई है देखिए स्वयाल बाड़ी वगरम पानी संभादाता अनूप सिंजीना की यह रिपोर्ट मुक्तेश्वर खांश्यों ओखल कांडा और धाना चूली में दिनांक नौकोव भैंकर बरबारी हो रही है और यहां जबकि सीट रहर का काफी प्रकोफ है लोग ठंड के मारे कुकुल रहे हैं यह मौसम का दूसरी बरबारी है यहां काफी तैजात में बरब का जमावडा लगा हुआ है खेत और खलिहान समस्त बरब में डूबे होए हैं और रोडों में ओखल काडा से धाना चूली आने की बीच्टी रोड में बलकुत गाड़ियों का आना जाना बहुत मुश्किल हो रहा है कि इससे गाड़ी फिसल के कहीं भी जा सकती है नीचे गिर सकती है तो इसमें लोगों को काफी परशानी का सामना करना पढ़ रहा है प्रश्चर रहा है